हेलो बच्चा लोग, कैसे आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त हो गए। मैं हूं तान्या मुंजाल और बेटा आज हम करने वाले हैं statistics का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर। और भाई इस चैप्टर का जो नेम है बेटा आपका वो है आपका Diagrammatic Presentation Of Data, जिसमें हम bar diagram and pie diagram के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार डायग्राम पेपर में आ जाता है ये। अब देखते हैं भाई इस चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ेंगे। तो सबसे पहले समझेंगे भाई Diagrammatic Presentation Of Data होता क्या है, ठीक है जी। फिर टाइप्स ऑफ Diagrammatic प्रेजेंटेशन के बारे में समझेंगे। उसके बाद समझेंगे बार डायग्राम क्या होता है और इसके फीचर्स के बारे में समझेंगे। आगे आपका टाइप्स ऑफ बार डायग्राम, यहां से क्वेश्चन आपके पेपर में पक्का बन सकता है, ठीक है। बहुत सारे टाइप्स है, कैसे बनाना है डायग्राम वो आपको एक एक डायग्राम को बहुत अच्छे से समझाएंगे। उसके बाद है बेटा आपका पाई डायग्राम और चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो लो जी, तो आपको चैप्टर का नेम पता ही है, Diagrammatic Presentation Of Data, जिसमें बार डायग्राम और पाई डायग्राम के बारे में पढ़ने वाले हम। अब देखते हैं भाई Diagrammatic Presentation Of Data होता क्या है बेटा, ये क्या होता है इसके बारे में समझेंगे। नाम से पता चल रहा है। अभी तक देखो हमने कलेक्ट कर लिया डेटा, उसके बाद उसको क्या कर लिया, ऑर्गेनाइज कर लिया, है ना, क्लासीफाई कर लिया। उसके बाद आपने क्या किया था, उसको कलेक्ट करने के बाद, ऑर्गेनाइज करने के बाद, यानी क्लासीफाई करने के बाद अब आप उस डेटा को क्या करते हो, प्रेजेंट करते हो, है ना, प्रेजेंट करते हो। इससे पहले हमने टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन पढ़ लिया, टेबुलर प्रेजेंटेशन पढ़ लिया, अब हम अपने डेटा को डायग्रामेटिकली प्रेजेंट कर रहे हैं। Diagrammatic Presentation Of Data का मतलब क्या होता है बेटा, अपने डेटा को डायग्राम की फॉर्म में प्रेजेंट करना, उसको हम क्या कहते हैं, Diagrammatic Presentation Of Data. तो फटाफट से देख लेते हैं। अच्छा एक चीज समझो, हम जब भी डायग्राम बनाए, आपको पता है डायग्राम एक तो ना वो हमारे दिमाग में ना लॉन्ग लास्टिंग रहते हैं ना, याद रहते हैं, है ना। बहुत सिंपल है बनाना, अट्रैक्टिव होता है, अट्रैक्ट रहते हैं। कोई भी चीज मान लो पैरों में, टेक्सचर में, पैरों में, पैरों में, पैरों में, पैरों में, पैरों में, और एक चीज सुंदर सुंदर डायग्राम है, कौन सी चीज आपको ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है मैम? डायग्राम। तो डायग्राम क्या होता है, जिसका एक तो इम्पैक्ट लॉन्ग लास्टिंग रहता है, याद रहता है लंबे समय तक, दूसरा बहुत अट्रैक्टिव होते हैं डायग्राम्स बनाना, है ना, सामने वाले को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं। तो वही आपका Diagrammatic Presentation Of Data, बहुत सिंपल है इसको बनाना, है ना, बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है ये, है ना। और क्या होता है इसका मतलब, बेसिकली इस तरीके से, इस तरीके से डेटा को प्रेजेंट करना, किस फॉर्म में, डायग्राम्स की फॉर्म में प्रेजेंट करना, उसको हम क्या कहते हैं, Diagrammatic Presentation Of Data. Clear है? आगे देखते हैं बेटा, नेक्स्ट है आपका टाइप्स ऑफ Diagrammatic प्रेजेंटेशन। इसके अंदर आपके तीन टाइप्स आते हैं, एक आता है ज्योमेट्रिक फॉर्म, एक आता है बेटा आपका फ्रीक्वेंसी डायग्राम्स, और तीसरा है आपका अर्थमेटिक लाइन ग्राफ्स और टाइम सीरीज ग्राफ। तो बेटा जो आज चैप्टर हम करने वाले हैं ना, आज हम ये वाला चैप्टर पढ़ने वाले हैं, ये नेक्स्ट चैप्टर है तो नेक्स्ट वीडियो में हम देंगे आपको, और ये आपकी नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगा। क्लियर है? तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं फटाफट से एक बार ये देख लो।
ज्योमेट्रिक फॉर्म में आपका आता है बार डायग्राम और पाई डायग्राम। फ्रीक्वेंसी में आपका आता है हिस्टोग्राम, पॉलीगन और ओजाइव। और इसके अंदर आप, ये तो आपको पता ही है, अर्थमेटिक लाइन ग्राफ या फिर इसको हम टाइम सीरीज ग्राफ कहते थे। क्लियर है? तो आज हम इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं और फटाफट से कोशिश करते हैं इस चैप्टर को समाप्त करते हैं। तो पहला क्या आपका फॉर्म, ज्योमेट्रिक फॉर्म, जिसमें हम बार डायग्राम और पाई डायग्राम के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बेटा हम समझते हैं बार डायग्राम होता क्या है। आप ये देख पा रहे हो, देख पा रहे हो, इस साइड आपके ईयर्स लिखे हुए हैं, ये देख पा रहे हो, ये क्या है आपका बार डायग्राम। क्लियर है? तो बार डायग्राम क्या होता है, ये बार है, ये आप देख रहे हो, ये जो है ना रेक्टेंगल्स, ये जो रेक्टेंगल्स आपको दिख रहे हैं ना, इसी को आप कहते हैं बार। यानी बार की फॉर्म में डायग्राम बनाना, यानी रेक्टेंगुलर्स की फॉर्म में डायग्राम बनाना, उसी को आप क्या कहते हो बेटा, बार डायग्राम कहते हो। तो फटाफट से डेफिनेशन देख लेते हैं। बार डायग्राम का मतलब है कि आप अपने डेटा को प्रेजेंट कर रहे हो, किस फॉर्म में डेटा को प्रेजेंट कर रहे हो, बार्स की फॉर्म में या फिर रेक्टेंगल्स की फॉर्म में। ये देख रहे हो, रेक्टेंगुलर्स या फिर बार एक ही बात होती है। जब आप अपने डेटा को बार्स या रेक्टेंगल्स की फॉर्म में प्रेजेंट कर रहे हो, उसको आप क्या कहते हो, बार डायग्राम। इसको हम कॉलम्स भी कह देते हैं, कॉलम्स भी कह देते हैं, बट अगर आप इतना लिखाओगे मोर देन इनफ है। क्लियर है? आगे देखते हैं बेटा फीचर्स ऑफ बार डायग्राम, कि भाई क्या क्या फीचर्स है इसके बारे में समझते हैं। पहला feature, height of bar differ according to different values of variable. जो हाइट है ना बार्स की, वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। आप देख रहे हो जो हा, जो बार है उसकी हाइट देख रहे हो, पहले इतनी है, फिर इतनी है, फिर इतनी है, फिर इतनी है। लंबाई देख रहे हो, हाइट देख रहे हो, डिफरेंट डिफरेंट होती है। और वो किस पे डिपेंड करती है, बिकॉज आपकी जो वेरिएबल्स है, आपकी जो वैल्यूज है ना, वो डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज है। आप देख रहे हो यहाँ पे 150 वैल्यू है तो आपकी बार की हाइट इतनी है, यहाँ पे आपकी लगभग थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड वैल्यू है तो आपकी बार की हाइट कितनी है, इतनी है। यहाँ पे लगभग आपकी 450 जो है वैल्यू है, यहाँ पे आपकी बार की हाइट इतनी है, और यहाँ लगभग आपकी 550 वैल्यू है तो यहाँ पे आपकी बार की हाइट कितनी है, इतनी। तो आपकी जो बार की हाइट है ना बेटा, वो आपकी वैल्यूज पे डिपेंड करती है। डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होती है तो आपकी डिफरेंट डिफरेंट बार्स की क्या होती है बेटा, हाइट होती है। तो पहला पॉइंट तो मैम हो गया अच्छे से clear. Next, breadth of the bars remain same. Breadth का मतलब है ये, ये चौड़ाई, ये देख रहे हो, ये चौड़ाई, ये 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 जो चौड़ाई है ना, ये क्या होती है, डिफरेंट, ये क्या रहती है, हमेशा सेम रहती है। जो ब्रेथ देख रहे हो, ये चौड़ाई देख रहे हो, ये हर बार क्या है बेटा, आपकी सेम है। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं बेटा, बार्स में भी आइदर हॉरिजॉन्टल और vertical, but usually these are used in a vertical form. देखो बार जो होती है वो आपकी वर्टिकल फॉर्म में भी हो सकती है और हॉरिजॉन्टल फॉर्म में भी, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, लेकिन जो यूजुअली होती है ना बेटा, मतलब अक्सर आपकी जो पाई जाती है वो वर्टिकल फॉर्म में ही होती है। तो आपको ये चीज बता दूं, वर्टिकल का मतलब है ऐसे जो खड़ी होती है, स्टैंडिंग पोजीशन में जो होती है उसको आप क्या कहते हो, वर्टिकल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल का मतलब है जो स्लीपिंग पोजीशन में, स्लीपिंग पोजीशन में होती है उसको आप क्या कहते हो, हॉरिजॉन्टल। ये आपकी वर्टिकल है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल है। लेकिन मोस्टली अक्सर हम देखते हैं जो आपका बार डायग्राम है वर्टिकल फॉर्म में होता है। ये भी तो क्या है, वर्टिकल फॉर्म में तो है। क्लियर है? तो वही वाली बात कर रहे हैं हम। Next, bars are at an equal distance from each other. जो बार है वो इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे, यानी जो गैप है ना, ये आप देख पा रहे हो, ये वाला गैप, ये वाला गैप, ये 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 क्या है, हर बार इक्वल है, यानी इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे क्या है आपकी बार है। नेक्स्ट देखते हैं, बार में भी shaded with different colours to make them attractive. Bars को हम क्या कर देते हैं, शेड भी कर देते हैं ताकि वो क्या दिखे आपको, सुंदर दिखे। क्लियर है? चलो जी next, all bars are based on some common base line. एक कॉमन बेस लाइन होती है, ये आप देख रहे हो, ये एक्स एक्सिस जो आपका ये ओरिजिन है, ये आपका वाई एक्सिस है। ये जो आपकी एक्स एक्सिस, ये क्या है आपकी बेस लाइन। जो आपका बार डायग्राम है इस कॉमन बेस लाइन में, सारे के सारे बार डायग्राम जितने भी बार है, जितने भी रेक्टेंगल है, इस कॉमन बेस लाइन पर है, इस कॉमन बेस लाइन पे यानी एक्स एक्सिस पे है। यही हम बात कर रहे हैं कि सारे के सारे जो बार्स है वो कॉमन बेस लाइन पे होते हैं। क्लियर है? लो जी, अब आगे देखते हैं बेटा, आगे क्या आपका नेक्स्ट, अब टाइप्स ऑफ बार डायग्राम के बारे में हम बात कर रहे हैं। जो आपका पहला टाइप है वो है आपका simple bar diagram. Simple bar diagram का मतलब होता है जब आप अपने डेटा को प्रेजेंट कर रहे हो, लेकिन एक ही डेटा है, एक ही डेटा, एक सिंगल फीचर को, एक सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स को जब आप डायग्राम की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देते हो तो उसको आप कहते हो सिंपल बार डायग्राम। तो वही है भाई, simple bar diagrams are those diagrams which are based on single set of numerical data. Numerical क्यों बोला? क्योंकि जो भी डेटा है वो नंबर्स की फॉर्म है। अपने न्यूमेरिकल डेटा को, अपने डेटा को जब आप बेसिकली सिंगल सेट का मतलब है सिर्फ एक फीचर के बेसिस पे, एक सिंगल, एक सिंगल कैरेक्टरिस्टिक या फिर सिंगल फीचर्स के बेसिस पे जब अपने डेटा को आप डायग्राम की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दो तो उसको आप क्या कहते हो, सिंपल बार डायग्राम। एग्जाम्पल देख लेते हैं। आपके पास बेटा यहाँ पे स्टूडेंट्स गिवन है, ठीक है, A B C D E F, आपके इसके बाद मार्क्स भी गिवन है, हर बच्चे के मार्क्स गिवन है, ठीक है। तो अब आप देख रहे हो एक ही फीचर है मार्क्स, स्टूडेंट्स के जो मार्क्स है वो एक ही फीचर, एक सिंगल फीचर के बारे में हम बात करें। अब उसी को जब हम डायग्राम के फॉर्म में बनाएं, ठीक है जी, मैं यहीं पे कोशिश कर रही हूँ डायग्राम की फॉर्म में बनाने की। क्लियर है? एक चीज याद रखना, हमेशा आपका जो एक्स एक्सिस है वो ज्यादा होता है as compare to your Y axis. Y axis, origin और एक्स एक्सिस। क्लियर है? अब देखते हैं स्टूडेंट्स है आपके A B C D E, ठीक है जी, A B C D E, यहाँ पे आप लिख देना, ठीक है, यहाँ मैं लिख देती हूँ स्टूडेंट्स, ठीक है जी, यहाँ मैं लिख देती हूँ स्टूडेंट्स, यहाँ मैं लिख देती हूँ ये ए बी C, D, E और एफ, यही है A B C D E F, A B C D E F. Clear है? अब मार्क्स देख लेते हैं बेटा। मार्क्स क्या है? अगर आप देखो मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं आपके 300 और मिनिमम कितने हैं 50, तो 50 50 का गैप दे दे। लो जी, ये आपका 50, 100, 150, 200, 250 और 300। क्लियर है इतना? लगभग 300 ही है मैक्सिमम। तो फटाफट से हम बार डायग्राम बना देते हैं। लो जी, ठीक है जी। पहला ए है 100, ए कितना है बेटा आपका 100, यानी ये रहा आपका 100, ए है आपका 100, ठीक है जी। ए क्या है आपका 100, क्लियर है। आगे बी कितना है आपका 150, बी क्या है बेटा आपका 150, ये रहा 150, लगभग ये रहा। बी क्या है आपका 150, ठीक है जी, ये आपका बी, क्लियर है। सी क्या आपका 200, सी क्या आपका 200, आपका ये रहा 200, ठीक है। इसको मैं इरेज कर देती हूँ, कोई इशू नहीं है। लो जी, ये, ये सी क्या है आपका 200, क्लियर है इतना। आगे डी कितना है 250, ऐसे बना लोगे, सिंपल है। एक बार एक और बना देती हूँ। डी कितना है आपका 250, डी कितना है आपका 250। ऐसे ऐसे आपको बनाना है। ये है आपका single simple bar diagram. Simple bar diagram यानी सिर्फ एक ही फीचर है, यानी मार्क्स को आप रिप्रेजेंट कर रहे हो। आगे 50 है तो 50 पे कर दो, आगे 300 तो 300 पे कर दो। क्लियर है, इजी था, कुछ भी इशू नहीं। यहाँ स्टूडेंट्स लिख देना, यहाँ पे बेटा मार्क्स लिख देना, ठीक है। मार्क्स ऑफ स्टूडेंट्स लिख देना या खाली मार्क्स लिख देना। ओके जी, चलो जी अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट है आपका मल्टीपल बार डायग्राम। मल्टीपल का मतलब यहाँ पे क्या है, सिंपल में क्या था, जब एक फीचर को आप रिप्रेजेंट कर रहे हो बार डायग्राम की फॉर्म में तो वो क्या था, simple bar diagram. Multiple bar diagram का मतलब क्या है, जब आप दो या फिर दो से ज्यादा, दो या फिर दो से ज्यादा फीचर्स को बार डायग्राम की फॉर्म में रिप्रेजेंट करो, बार की फॉर्म में, बार ये डायग्राम बना के आप रिप्रेजेंट करो तो आप उसको बोल देते हो मल्टीपल बार डायग्राम। तो वही लिखा हुआ है, जब आप दो या दो से ज्यादा फीचर्स को यानी डेटा को आप क्या करो डायग्राम्स की फॉर्म में बनाओ, उसी को आप क्या कहते हो मल्टीपल बार डायग्राम। तो बेसिकली ये कंपेरिजन में हेल्प करती है ना, कंपेरिजन कर पा रहे हैं हम। अगर आप एग्जाम्पल देखो यहाँ पे बेटा, अगर आप एग्जाम्पल देखो, यहाँ हमारे पास ईयर्स गिवन है, यहाँ हमारे पास बर्थ रेट गिवन है और यहीं पे हमारे पास डेथ रेट गिवन है, है ना। तो आप देख रहे हो यहाँ पे मेरे पास दो फीचर्स है, दो डेटा गिवन है कि भाई बर्थ रेट इतना है कि डेथ रेट इतना है। अब यहाँ पे मैं कंपेयर भी कर पाऊंगी कि बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट ज्यादा है, बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट ज्यादा है। तो ये है आपका मल्टीपल बार डायग्राम। क्लियर है। इसी को भी हम बना लेते हैं बेटा डायग्राम की फॉर्म में।
ठीक है जी, ये है आपका वाई एक्सिस और रीजन एक्स एक्सिस। ईयर्स को हमेशा हम लिखेंगे नीचे, मैं यहाँ इसलिए नहीं लिख रही क्योंकि वो इरिटेट होगा, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, ठीक है। ये थोड़ा स्पेस यहाँ पे इसलिए यहाँ पे लिख रही हूँ, आप सेंटर में लिखना। ये क्या है आपका बेटा ईयर, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी क्या हो जाएगी, birth rate and death rate, यहाँ लिख देना birth rate and death rate and death rate, clear है। तो एक बार देख लेते हैं, 1941 से 50, 1941 से 50, दूसरा क्या है 1951 से 60, 1951 से 60, तीसरा क्या है 1961 से 70, 1961 से 70, क्लियर है। चौथा है आपका 1971 से 80, ये है आपका 1971 से 80, आगे आपका 1981 से 90, 1981 से 90, क्लियर है ना। आगे अब मैक्सिमम वैल्यू देखना क्या है, मैक्सिमम 45 दिख रहा है, मिनिमम लगभग 10 दिख रहा है, है ना। तो आप अब 10-10 का गैप डाल दें हम, 10, 20, 30, 40, 50, क्लियर है। चलो जी अब हम बनाते हैं डायग्राम। लो जी अब 1941 और 50 में बर्थ रेट कितना है मैम, 40 है। बर्थ रेट कितना है मैम, 40 है, 40 है, क्लियर है। बर्थ रेट को मैं मान लो इससे डिनोट कर रही हूँ, बर्थ रेट मेरा मान लो ऐसे, क्लियर है। डेथ रेट कितना है 35, 40 और 30 के बीच में लगभग यहाँ आएगा 35, इसको मैं मान लो ऐसे डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। मैं अलग अलग कर रही हूँ क्योंकि डायग्राम्स को जब आप जितना ज्यादा कलरफुल बनाओगे ना, शेड करोगे या जो भी करोगे, वो उतना सुंदर लगेगा बनने में, है ना। अब दूसरा क्या है आपका 1951 से 60 बर्थ रेट कितना है बेटा आपका 45, 45 लगभग आपका इसके बीच में, 40 और 50 के बीच में, ठीक है जी, ये आपका आ जाएगा ये, ठीक है। अब डेथ रेट कितना है मैम 40, डेथ रेट कितना है मैम 40, ये आपका बर्थ रेट और डेथ रेट कितना है मैम 40, 40, 40, 40, 40। लो जी मैम ये आ गया हमारे पास 40, ये ऐसे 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 और ऐसे कर देंगे, क्लियर है। आगे देखते हैं भाई, एक और बना देती हूँ। 1961-70 में बर्थ रेट कितना है मैम 30, बर्थ रेट कितना है मैम 30, 30, 30, 30, 30, अरे है कोई नहीं कोई नहीं, समझ सकते हो तुम भी, है ना। ये आपका क्या हो गया बर्थ रेट, और डेथ रेट कितना है मैम 15, डेथ रेट कितना है मैम 15, 15 बीच का बीच का बीच का बीच का बीच का, ये हो गया आपका डेथ रेट, है ना। अब इस तरीके से बनाना। अब ग्राफ जब आप, आपने देखा होगा ग्रीन कलर का ग्राफ में बनाओगे आप, आपको स्कूल में टीचर देंगे, है ना, स्कूल वाले आपको एक ग्रीन कलर का प्रॉपर ग्राफ देंगे जब भी आपका क्वेश्चन आएगा डायग्राम का, ठीक है। तो आप वहाँ देखना आपको इक्वल इक्वल डिस्टेंस मिलेंगे, आपको वो बनाना आसान है, आपको कोई इशू नहीं होगा। ये तो बोर्ड है, यहाँ पे फिर भी दिक्कत हो रही है, वहाँ आपके लिए, आपके लिए बहुत ईजी है बनाना। अभी तक आप, मुझे लग रहा है आपने ग्राफ जरूर यूज किया होगा। ऐसे ही आगे ये, ये बना लेना बेटा, क्लियर है। अब मैं यहाँ कैसे रिप्रेजेंट कर रही हूँ, दो बनाना डब्बे, ठीक है। अब बर्थ रेट को मैंने किससे रिप्रेजेंट किया, ऐसे लाइनों से, और डेथ रेट को मैंने किससे किया, सर्कल से, ठीक है। तो यहाँ पूरा पूरा लिखना है कि ये बर्थ रेट का है और ये क्या है आपका डेथ रेट है, इस तरीके से जरूर लिख देना बेटा, क्लियर है, आसान है, ऐसी दो बना लेना आप। लो जी, अब आप ये चीज देख पा रहे हो ना, एक ही डायग्राम में हम दो फीचर्स को रिप्रेजेंट कर पा रहे हो, कंपेयर भी कर पा रहे हैं कि बर्थ रेट ज्यादा है कि डेथ रेट, बर्थ रेट ज्यादा है कि डेथ रेट, बर्थ रेट ज्यादा है कि डेथ रेट, कितना बर्थ रेट है कितना डेथ रेट है, उसको हम कंपेयर कर पा रहे हैं। नेक्स्ट है बेटा, ये आपका इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो, पेपर में ये वाला क्वेश्चन आ जाता है। Next, sub divided bar diagram, जिसको हम डिफरेंशियल बार डायग्राम भी कहते हैं और कंपोनेंट्स बार डायग्राम भी कहते हैं। सारे के सारे नेम जरूर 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 बच्चा याद कर लेना। सब डिवाइडेड बार डायग्राम क्या होता है बेटा, इसमें डेफिनेशन देखो, दीज आर द डायग्राम्स, देखो these are the diagram which shows simultaneously का मतलब एक साथ क्या क्या शो करता है, प्रेजेंट टोटल वैल्यूज को शो करता है और part of set of data. देख रहे हो यहाँ पे दो वैल्यूज को शो किया जाता है, एक टोटल वैल्यूज को भी और एक पार्ट वैल्यूज को भी। मैम ये टोटल वैल्यूज क्या है और ये पार्ट वैल्यूज क्या होता है, तो फटाफट से एक एग्जांपल देखो। अगर आप देख रहे हो यहाँ पे हमारे पास जो डेटा गिवन है वो हमारे पास ईयर्स गिवन है 19, 20, 20, 21 और 21, 22। अब हमारे पास आर्ट्स का गिवन है, साइंस का गिवन है, कॉमर्स का गिवन है और टोटल स्टूडेंट्स गिवन है। अगर हम एक डेटा लेते हैं 2019 एंड 20 का, तो आप देख रहे हो उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस बीस में टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं आपके पास, 100 स्टूडेंट्स। तो ये क्या आपके पास टोटल वैल्यू कितनी है आपके पास, 100 बच्चे हैं, है ना। अब पार्ट वैल्यूज क्या है कि 100 बच्चों में से 30 बच्चे आर्ट्स के हैं, चा-, 40 बच्चे साइंस के हैं और 30 बच्चे क्या हैं, कॉमर्स के हैं। ये क्या है बेटा, पार्ट वैल्यू। क्या है ये आपका, पार्ट वैल्यू। तो यही क्वेश्चन है बेटा, सब डिवाइडेड डायग्राम का मतलब होता है जहां पे आपके पास टोटल वैल्यूज भी गिवन है और आपके पास पार्ट वैल्यूज भी गिवन है, अब आप किस तरीके से उसको सब डिवाइड करोगे और एक ग्राफ, एक डायग्राम की फॉर्म में क्या करोगे, बनाओगे। किस, कौन सा डायग्राम, बार डायग्राम की फॉर्म में। क्लियर है? तो लो जी हम इसको बनाते हैं। लो जी ये है हमारा वाई एक्सिस मैम, ये है मैम हमारा ओरिजिन और ये क्या है हमारा एक्स एक्सिस है। क्लियर है? ईयर्स को हम कहाँ लिखेंगे मैम, नीचे लिखेंगे। यहाँ पे मैं ईयर्स लिख देती हूँ, यहाँ मेरा स्पेस है। क्लियर है? 2019-20 का डेटा मैं यहाँ लिख देती हूँ। ये मैम हमारे पास हो गया 2019 और 20, ठीक है जी। 20-21 का डेटा मैं यहाँ लिख देती हूँ, 2020 और 21। क्लियर है? 2021 और 22 का डेटा मैं यहाँ लिख देती हूँ बेटा, 2021 और 2022 का डेटा, ठीक है, एक दो तीन, क्लियर है इतना। अब देखो भाई, पहले तो ये देखो टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, 100 है, 140 है और 120 है। तो सबसे मैक्सिमम क्या है, 140 है। तो कितने कितने का गैप डालूं कि 140 आ जाए, मैं 50 का डाल दूं गैप, 50 का डाल दूं गैप कि 20 20 का डालूं। देखो 20 20 का डालूंगी तो मुझे लग रहा है स्पेस कम है, आप 20 20 का भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है। मेरे पास स्पेस कम है तो मैं 50 50 का गैप डाल देती हूँ। 50, 100, 150 और 200 का तो कोई कोई काम ही नहीं है, ठीक है जी, ये हो गया। अब अब फटाफट से शुरू करते हैं। तो पहला है टोटल स्टूडेंट्स। पहला क्या आपका बे-, बेटा टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं आपके पास, 100। 100 आपका क्या है, 2019-20 में कितने हैं आपके पास, 100। क्लियर है। अब देखो बेटा 2020 और 21 में कितने हैं, 140। 140 अगर मैं मानूं यहाँ पे आता है, 50 से कम कर दिया, लो जी ये आपके पास आ गया 140, ठीक है। ये आपके पास 100 है, ये आपके पास 140। आगे देखो बेटा 2021-22 में कितना है, 120। 100 यहाँ है तो मैं मान लेती हूँ 120 आपका मोटा मोटा यहाँ आ जाएगा, ठीक है जी, मोटा मोटा यहाँ आ जाएगा आपके पास। ये आपके पास क्या आ गया बेटा, 120 का। अब हम इसको डिवाइड करेंगे। अब हम क्या करेंगे बेटा, इसको डिवाइड करेंगे। सब डिवाइड का मतलब डिवाइड कर देंगे। अब 100 बच्चों में से आर्ट्स कितने हैं, 30 है। आर्ट्स कितने हैं बेटा, 30। 50 यहाँ है तो मैं मान लेती हूँ आर्ट्स के हो गए आपके इतने, ठीक है जी। ये है आपके आर्ट्स के, ए आर टी एस, आर्ट्स के। क्लियर है। मैं इसको लाइन दे देती हूँ, है ना, लाइनों से रिप्रेजेंट कर देती हूँ आर्ट्स को। आगे देखो साइंस के कितने हैं, 40। अब आप क्या करोगे, इसके ऊपर 40 बोले, इसके ऊपर 40, तो आप इन दोनों को ऐड कर दोगे। 40 प्लस 30 कितना हो गया मैम, 40 प्लस 30 हो गया 5 6 7, 70, 70 लगभग इतना आएगा मैम, इतना आएगा हमारा साइंस का। साइंस का ये, ये आपके पास होगी साइंस। इसको मैं स्टार मार्क से दे देती हूँ, स्टार बना के। साइंस को मैं किससे रिप्रेजेंट कर रही हूँ, स्टार बना के। क्लियर है। आगे देखो बेटा आपके पास कॉमर्स, कॉमर्स कितने हैं आपके 30, बाकी बचा हुआ क्या आ जाएगा बेटा आपका कॉमर्स आ जाएगा, और वो किससे मैं रिप्रेजेंट कर देती हूँ, सर्कल से। किससे रिप्रेजेंट कर देती हूँ, सर्कल से। क्लियर है, विजिबल हो रहा है आपको, यही है। अगर आगे वाला डायग्राम देखते हैं बेटा, आगे आपके पास टोटल स्टूडेंट्स कितने थे 140, उसमें से 50 कितने हैं आर्ट्स के। मैम लगभग 50 50 50 50 50, लगभग 50 मेरे ये क्या है आर्ट्स के हैं। इसको मैं किससे रिप्रेजेंट कर रही हूँ मैम, लाइन बना के। आगे मैम मेरे साइंस के कितने हैं 30, साइंस के 50 प्लस 30 कितने हो गए 5 6 7, ये भी कितने हो गए मैम 70 हो गए, 50 60 70 80, 80 हो गए बेटा 80। अब चलते हैं बेटा 50 और 80, लगभग 80 आपका आएगा यहाँ पे, ठीक है जी। ये आपके किसके हैं, साइंस के हैं, इसको मैं स्टार मार्क का कर रही हूँ, छोटे छोटे स्टार्स बना रही हूँ, ठीक है जी। और बाकी का बचा हुआ क्या आपका, बाकी 60 ये आपके क्या होगी, कॉमर्स की बच गए, इसको मैं सर्कल से डिनोट कर देती हूँ। क्लियर है इतना? सिंपल सी बात है बेटा। मैंने क्या किया, 30 जो है पहले वो 30 किया, जब ऊपर का निकालना है तो 40 प्लस 30 किया, ये ऊपर का आ गया, ठीक है। और बाकी बचा हुआ क्या निकल जाएगा आपका, कॉमर्स का निकल जाएगा, ठीक है। वैसे ही तीसरा कर लेना, हो जाएगा, तीसरा भी हो जाएगा, तीसरा भी कर देती हूँ। 40 कितना है आपका, 40 40 40 40 40 40 40 40, लगभग आपका 40 आ रही है। आपका क्या है, आर्ट्स। आर्ट्स आप किससे कर रहे हो, लाइन में लगा के, ठीक है जी। 50 कितना है, साइंस, 50, 5 प्लस 4 कितना हो गया, 90 हो गया, 90 90 90 90, ठीक है जी। लगभग मैं मान लेती हूँ यहाँ पे आपका 90, ठीक है। ये हो गया आपके पास साइंस, और मैंने किससे डिनोट किया इसको, स्टार बना के, स्टार बना के। और बाकी क्या हो गया आपका कॉमर्स, इसको मैं किससे डिनोट कर रही हूँ, सर्कल। तो आप जरूर जरूर ऐसे कर देना, आप तीन बॉक्स बनाना छोटे छोटे और डिनोट करना, ऐसे वाला, स्टार वाला, सर्कल वाला। तो ये क्या है आपका मैम, ये है हमारा आर्ट्स, और ये है मैम हमारा साइंस, और ये क्या है हमारा कॉमर्स। इस तरीके से करना, कुछ भी नहीं है, पहले टोटल निकालना है, टोटल टोटल टोटल, और उसके बाद सब डिवाइड करना है, उसके बाद सब डिवाइड करना है। ये है आपका बेटा सब डिवाइडेड बार डायग्राम, जिसको डिफरेंशियल बार डायग्राम और कंपोनेंट बार डायग्राम भी हम बोलते हैं। क्लियर है इतना? चलो जी अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट है आपका बेटा परसेंटेज बार डायग्राम। इसको भी स्टार मार्क कर लो, यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। दो टॉपिक यहाँ के सबसे इंपॉर्टेंट है, एक सब डिवाइडेड वाला और एक परसेंटेज बार डायग्राम। पेपर में इन दोनों में से आपके पेपर में आ सकता है क्वेश्चन। क्लियर है? अब है आपका परसेंटेज बार डायग्राम क्या होता है, नाम से पता चल रहा है, आप अपने डेटा को परसेंटेज की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हो, परसेंट निकाल के आप डायग्राम बना रहे हो, उसको आप क्या कहते हो बेटा, परसेंटेज बार डायग्राम। आप क्यों निकालते हो, बिकॉज आपकी जो वैल्यूज देख रहे हो, ये आपका क्वेश्चन है basically, this is your question, this is your question, ये ऊपर तक, इससे ऊपर वाला वो आपका पूरा क्वेश्चन है ना। ये आप जो क्वेश्चन देख रहे हो इसमें आप देख रहे हो कितनी हाई वैल्यूज है, कितनी हाई वैल्यूज है। अब इन हाई वैल्यूज को आप अपने ग्राफ में बनाओगे तो बहुत मुश्किल होगी, डायग्राम की फॉर्म में बनाना इज वेरी डिफिकल्ट। तो आप क्या करते हो, इन वैल्यूज को परसेंटेज की फॉर्म में पहले कन्वर्ट करते हो एंड देन उसको यूज करते हो ग्राफ बनाने में, डायग्राम बनाने में, बार डायग्राम को बनाने में। क्लियर है? तो यही है आपका परसेंटेज बार डायग्राम, तो वही लिखा हुआ है। ये ऐसा डायग्राम है जिसको आप परसेंटेज की फॉर्म में शो करते हो, अपने डेटा को किस फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो, परसेंटेज की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो। और ये डेटा को आप यूज क्यों कब करते हो, डायग्राम को आप कब यूज करते हो, बिकॉज जो वैल्यूज है वो क्या है, बहुत ज्यादा हाई है। देख रहे हो नंबर्स कितने हाई है, तो it's not possible, it's very difficult कि आप इन वैल्यूज को ग्राफ में रिप्रेजेंट करो। तो इसीलिए आप सबसे पहले क्या करते हो, आप सबसे पहले इन वैल्यूज को, इन वैल्यूज को परसेंटेज के फॉर्म में कन्वर्ट करते हो। तो ये क्वेश्चन आपके पास, फटाफट से देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, Contribution of GDP by different sectors. Basically हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स गिवन है, एक आपके पास प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर। बोल रहा है कि प्राइमरी सेक्टर 2019-20 में इतना कंट्रीब्यूट कर रहा है जीडीपी में और दो, दो, 2020 और 21 में इतना कर रहा है, सेकेंडरी इतना कर रहा है और सेकेंडरी 2020-21 में इतना कर रहा है, टर्शरी 2019-20 में इतना कर रहा है और टर्शरी ही 2020 और 21 में इतना कर रहा है। तो टोटल वो इतना कर रहे हैं 19-20 में और टोटल कितना कंट्रीब्यूशन और जीडीपी में इतना हो रहा है। क्लियर है? अब हमने क्या बोला मैम, सबसे पहले इन जो डेटा है उनको किस फॉर्म में करेंगे मैम, परसेंटेज की फॉर्म में करेंगे। तो आप क्या बनाओगे, एक नई टेबल बनाओगे। आप क्या बनाओगे फटाफट से बेटा, एक नई टेबल बनाओगे। सबसे पहले यहाँ सेक्टर्स लिखोगे, कौन कौन से सेक्टर्स है मैम, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, और नीचे टोटल। सेम 2019-20 उसको आप क्यूमुलेटिव परसेंटेज लिखोगे, फिर 2020-21 और फिर क्या लिखोगे, क्यूमुलेटिव परसेंटेज। धीरे धीरे करते हैं बेटा, धीरे धीरे करते हैं, कोशिश करते हैं भाई फटाफट से करें, है ना। अब सबसे पहले आप क्या करोगे, परसेंटेज को कैसे निकालते हो, जो भी आपके पास डेटा है, डेटा कितना है 12 लाख, अमाउंट कितना है 1 2 3 4 5, डिवाइडेड बाय में टोटल, टोटल कितना है मैम 30 लाख, टोटल कितना है मैम 30 लाख, 1 2 3 4 5। जब भी परसेंटेज की फॉर्म में कन्वर्ट करते तो इंटू क्या कर देते हैं बेटा 100, क्या कर देते हैं इंटू में 100। दो, अगर दो जीरो से दो जीरो गए, 3 से 3, 1 से 1, तो देख लो 3 4 द 12 और 0 कितना आ गया आपके पास 40। और परसेंटेज की फॉर्म में किया तो क्या आ गया आपके पास 40 परसेंटेज। क्या आ गया बेटा आपके पास 40 परसेंटेज। अब मैं कैलकुलेटर का यूज कर रही हूँ ताकि जल्दी से हो जाए हमारा, ठीक है जी। अब अगला आप देखो 8 लाख डिवाइडेड बाय में 30, तो क्या करोगे 8 लाख डिवाइडेड बाय में 30 लाख, 1 2 3 4 5, और परसेंटेज की फॉर्म में कर रहे हैं तो इंटू में 100, जो भी वैल्यू उसको बाय में सम टोटल वाला लेंगे, टोटल वैल्यू इंटू में 100। तो फटाफट से अगर मैं पांच जीरो से पांच जीरो हटा दूं, जीरो से जीरो हटा दूं, तो देख लेती हूँ एक बार, 8 डिवाइडेड बाय में 3, ठीक है जी, इंटू में 10, तो आपका आंसर आ गया 26.6। कितना आ गया आपके पास 26.6। एक बार फिर भी मैं रीचेक कर लेती हूँ, 8 डिवाइड बाय में 3 इंटू में 10, 26.6, तो मैं लिख रही हूँ 26.6 परसेंटेज। क्लियर है? सेम अब यहाँ पे करना आपको 10 लाख 1 2 3 4 5 डिवाइडेड बाय में टोटल कितना है मैम 30 लाख, कितना है भाई 1 2 3 4 5 इंटू में 100। तो फटाफट से देख लेती हूँ मैं, अगर यहाँ से पूरा काट दूं, है ना, अब कितना बचेगा 100 डिवाइडेड बाय में 3, 100 डिवाइडेड बाय में 3, कितना आ गया आपके पास 33.33, यही आ गया। ये जीरो से तो ये गया और लगभग 100 डिवाइड बाय में 3 कितना आ गया आपके पास 33.3। अब हमें पता है इन सबका टोटल क्या होगा बेटा, इन सबका टोटल 100 ही होना चाहिए। अगर आपका इन सबका टोटल 100 आ रहा है तो मतलब आपका आंसर सही है, अगर नहीं आ रहा तो मतलब आप में कुछ ना कुछ गड़बड़ करिए कैलकुलेशन में। फिर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं, क्या पता आंसर में कुछ गड़बड़ भी हो जाए, है ना, फिर भी एक बार देख लेते हैं। चलो जी 40 सबका आंसर आ रहा है आपका 100, बिल्कुल सही। अब आगे देखते हैं बेटा, नेक्स्ट है आपका क्यूमुलेटिव परसेंटेज। क्यूमुलेटिव परसेंटेज का मतलब है जो आपका आंसर है ना 40, अब इन दोनों को ऐड करो, 40 प्लस ये पहला वाला जो है हमेशा सेम रहेगा, पहला वाला हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। 40 प्लस 26.6 कितना आ गया, 66.6। 66.6 प्लस 33.3 कितना आ गया आपके पास, 99.9, लगभग 100 ही आ गया, ठीक है, ये आपके पास हो। अब करेक्शन चेक करने का ये तरीका है, जब आपका ये वाला 100 और ये वाला 100 ठीक है तो मतलब आपका अभी तक की कैलकुलेशन क्या है बेटा, बिल्कुल सही है, क्लियर है। अब 2020 और 21 का देख लेते हैं, ये रेज कर दूं, मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए होगा, सेम ही है, कोई कोई लोचा नहीं है। देखो भाई पहले क्या है, ये वैल्यू उठाएंगे 10 लाख, ठीक है, 10 लाख डिवाइडेड बाय में टोटल क्या है इसका मैम 40 लाख, इसका क्या है मैम 40 लाख, इनटू में क्या कर देंगे 100 कर देंगे, यहाँ से यहाँ गया, अब 100 डिवाइडेड बाय में 4, फटाफट से देख लेते हैं, 100 डिवाइडेड बाय में 4 कितना आ गया मैम 25 आ गया, कितना आ गया मैम 25 आ गया मैम, यहाँ लिख दिया मैम 25 परसेंटेज, क्लियर है इतना। चलूँ आगे, अब आगे है 14 लाख डिवाइडेड बाय में 40 लाख, 14 1 2 3 4 5 डिवाइड बाय में 40, 1 2 1 2 3 इंटू में 100 इंटू में 100, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 गया, 0 से 0 गया, तो आप देख रहे हो 140 डिवाइडेड बाय में 4, 140 डिवाइडेड बाय में 4 कितना आ गया आपका बेटा 35 आ गया, 35 प्रतिशत, 35%, क्लियर है इतना। आगे सेम 16 बाय में 40 करो, 16 लाख 1 2 3 4 5 डिवाइड बाय में 40 लाख, 1 2 1 2 3 इंटू में 100, ठीक है, 5 से 5 गया, 0 से 0 गया, 160 डिवाइडेड बाय में 4, 160 डिवाइडेड बाय में 4 कितना आ गया आपका बेटा 40% आ गया, कितना आ गया बेटा आपका 40%। तो आप क्यूमुलेटिव का, जैसे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है ना, पहला क्या रहेगा हमेशा सेम रहता है, हमेशा क्या रहेगा सेम, ठीक है। अब ऐड ऑन करते जाओ, ऐड करते जाओ, 25 प्लस 35, 25 प्लस 35 कितना हो गया मैम 60, और 60 प्लस 40 कितना हो गया 100, और हमें पता है इनका टोटल क्या होता है हमेशा 100 होता है, यानी 100 और 100 क्या हो गया इक्वल आ गया, यानी हमारा आंसर क्या है बेटा अभी तक बिल्कुल सही। अब देखो, अब हमें क्या बनाना है, डायग्राम बनाना है, है ना, डायग्राम बनाना है। अब जो डायग्राम बनाएंगे ना बेटा, अब उस डायग्राम में आप इसको यूज करोगे, इस टेबल को यूज करोगे। अब ये टेबल आपकी कोई काम की नहीं है, क्योंकि हमने इस डेटा को कन्वर्ट कर दिया परसेंटेज की फॉर्म में। अब इस इस डेटा को आप यूज करोगे ग्राफ बनाने, क्लियर है। तो फटाफट से एक बार देख लेते हैं, हमारे पास मेजर इंफॉर्मेशन क्या है, हमारे पास सेक्टर्स गिवन है और डेटा है 2019-20 का और 2020 और 21 का डेटा है, क्लियर है। अब मैं यहाँ पे चल रही हूँ, लो जी एक बार यहीं आ रही हूँ मैं, यहाँ से मैं स्क्रीन ले रही हूँ, ये है ग्राफ बना रहे हैं हम, वाई एक्सिस, ओरिजिन, एक्स एक्सिस, ठीक है जी। ईयर्स कहाँ आ जाएंगे, यहाँ आ जाएंगे। ईयर्स कहाँ आ जाएंगे, यहाँ आ जाएंगे। यहाँ क्या होगा, यहाँ पे हम लिखेंगे जी contribution of GDP by different sectors, है ना। यहाँ मैं लिख दूंगी contribution of GDP by different sectors. कौन कौन से सेक्टर्स है, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और tertiary sector. Different different sectors का लिख दिया, क्लियर है। अब फटाफट से देखो ईयर्स क्या गिवन है, 2019-20 और 2020-21। ईयर्स क्या गिवन है बेटा, 2019-20 और 2020 और 21 का, क्लियर है। यहाँ पे देखते हैं भाई, अब आपके पास क्या क्या गिवन है। यहाँ पे चलो ये वाला अब हमें चाहिए, मैक्सिमम क्या है, 100 है। कितने कितने का गैप रख दे, ये हम यूज करेंगे, इसको यूज करेंगे, याद रख लेना, इस क्यूमुलेटिव परसेंटेज को यूज करेंगे, इस क्यूमुलेटिव परसेंटेज को यूज करेंगे। तो मैक्सिमम क्या है 100 और मिनिमम क्या है, मिनिमम मैम, अ, यहाँ पे दिख रहा है 25, है ना। तो कितने का गैप रखे मैम, हम गैप रख सकते हैं, कितने का भी रख सकते हैं, 5-5 का रख लें। कितना था आपका मैक्सिमम, 100 था, 10-10 का रख लेते हैं यार, 10 20 30 40 50 60 70 80 90 और 100। क्लियर है, हो गए 100। ये आपके इधर आ गए, ये आपके ईयर्स आ गए, ये आपका कंट्रीब्यूशन आ गया। तो फटाफट से देखते हैं भाई, पहला क्या है, 2019-20 में कितना है आपके पास टोटल, तो पहले 100 ही कर लेते हैं, टोटल तो 100 100 है क्योंकि परसेंटेज की फॉर्म में निकाला है, तो टोटल तो बेटा पहले ही 100 कर लो, पहले ही टोटल को क्या कर लो बेटा, 100 कर लो। ये तो भाई लोचा ही नहीं है यहाँ पे कुछ, है ना, क्योंकि टोटल ही हमें पता है हम परसेंटेज की फॉर्म में निकाल रहे हैं, तो टोटल ही क्या आएगा, पहले तो 100 की फॉर्म में आ जाएगा। 100 100 कर लिया। अब इसमें डिवाइड करते जाते हैं, फटाफट से देखते हैं भाई। अब देखो भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला कितना है आपका, प्राइमरी सेक्टर का कितना है 40। प्राइमरी सेक्टर का कितना है बेटा आपका पास 40। प्राइमरी सेक्टर का कितना है आपके पास 40। 40 कितना आएगा, 10, 20, 30 और 40। इतना क्या है आपका बेटा प्राइमरी सेक्टर है। प्राइमरी सेक्टर को मैं ऐसे शो कर देती हूँ, ठीक है। ये क्या है मेरा प्राइमरी सेक्टर, क्लियर है। आगे देखो बेटा, आगे है सेकेंडरी सेक्टर, वो कितना है मेरा 66.6, 66.6 यानी 50 60 लगभग मैं कह सकती हूँ यहाँ पे आ जाएगा मेरा, यहाँ पे, ठीक है। ये मैं इसको स्टार से डिनोट कर देती हूँ, स्टार से। ये क्या है मेरा सेकेंडरी सेक्टर, क्लियर है। अब आगे देखो टर्शरी सेक्टर, यहाँ तो गिनने की जरूरत नहीं है, जो भी बचा है वो क्या है अब आपका टर्शरी सेक्टर है, इसको मैं सर्कल से डिनोट कर देती हूँ, क्लियर है। आसान था, इजी था। पहले क्या देखो, अभी तक हमने क्या किया, सबसे पहले हम इस टेबल को परसेंटेज की फॉर्म में बनाएंगे, परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला क्या है, जो भी वैल्यू है उसको डिवाइड करना टोटल से इंटू में हंड्रेड, सब में यही करना है। और जो भी आपके पास सम टोटल निकलेगा वो क्या निकलेगा, हमेशा हंड्रेड निकलेगा, ठीक है। अब आप इसको क्यूमुलेटिव परसेंटेज निकालोगे, ये करने के बाद क्यूमुलेटिव परसेंटेज यानी एड ऑन करते जाओगे, एड ऑन करते जाओगे, क्लियर है। आपके पास ये क्यूमुलेटिव परसेंटेज आ गया और ये क्यूमुलेटिव परसेंटेज हो गया। इस क्यूमुलेटिव परसेंटेज को आप यूज करोगे अपने डायग्राम में, तो सबसे मैक्सिमम क्या है आपका हंड्रेड, और हमें पता है जो टोटल है वो कितना आएगा आपका ऑब्वियसली हंड्रेड। तो सबसे पहले मैंने क्या करा बेटा, हंड्रेड हंड्रेड कर लिया, उसके बाद मैं इसको डिवाइड कर दी गई फोर्टी, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स और हंड्रेड में, ठीक है। फोर्टी ये आपका फोर्टी प्रतिशत था, ये सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स और ये कितना आ गया आपके पास, बचा हुआ कितना था आपके पास, आपका बचा हुआ था आपके पास थर्टी थ्री, आपका बचा हुआ जो भी था वो यहाँ आ जाएगा, जितना भी एरिया था वो यहाँ आ जाएगा आपके पास, क्लियर है। थर्टी थ्री पॉइंट थ्री बचेगा आपके पास, क्लियर है इतना। अब आगे चल रहे हैं, आगे अगर हम क्या करेंगे दो हज़ार बीस और इक्कीस का डेटा देखते हैं। दो हज़ार बीस और इक्कीस, दो हज़ार बीस और इक्कीस में पहला क्या आपके पास पच्चीस प्रतिशत, पहला क्या आपके पास बेटा पच्चीस प्रतिशत, ये आपके पास बीस है, ये आपके पास तीस है, तो पच्चीस आपका लगभग यहाँ आ जाएगा, पच्चीस कितना आ जाएगा यहाँ पे, तो ये आपके पास प्राइमरी सेक्टर, ये क्या आपके पास पच्चीस, लाइन लगा रही हूँ, क्लियर है। आगे क्या है बेटा देखते हैं, आगे है आपके पास सेकेंडरी का कितना है सिक्सटी, सेकेंडरी का कितना है सिक्सटी, सेकेंडरी है आपका ये रहा सिक्सटी, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, लगभग ये रहा, ये आपके पास क्या है secondary sector, secondary sector, star mark कर रही हूँ। बचा हुआ क्या है आपके पास टर्शियरी सेक्टर, इसको मैं सर्कल से डिनोट कर रही हूँ। तो आप यहाँ लिखोगे, तीन बॉक्स बनाओगे, यहाँ शो करोगे, लाइन वाला क्या है आपका प्राइमरी सेक्टर, स्टार मार्क वाला क्या है आपका सेकेंडरी सेक्टर, और सर्कल वाला क्या है आपका टर्शरी सेक्टर। क्लियर है? आसान था बेटा, इजी था, बहुत इजी था। चलो अब आ जाओ, ये दोनों डायग्राम याद रखना, सब डिवाइडेड और परसेंटेज डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पेपर में। अब आ जाओ बेटा, डेविएशन बार डायग्राम क्या होता है? बेटा डेविएशन बार डायग्राम का मतलब होता है जब एक डायग्राम ऐसा है जिसके अंदर जिसके अंदर एक कॉमन बेस लाइन होती है, हमें पता है ये कॉमन बेस लाइन होती है, ठीक है, जिसके अंदर डेविएशन का मतलब होता है जिसके अंदर कुछ पॉजिटिव में भी नंबर्स होते हैं यानी डेटा होता है, नेगेटिव में भी डेटा होता है, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों प्रकार का जब डेटा होता है तो हम डेविएशन बार डायग्राम को क्या करते हैं बेटा, यूज करते हैं। क्लियर है? अब पॉजिटिव नंबर जो होते हैं, पॉजिटिव डेटा को हमेशा ऊपर लिखते हैं बेस लाइन के, और जो नेगेटिव डेटा होता है उसको हम बेस लाइन के क्या करते हैं बेटा, नीचे बनाते हैं। ध्यान से समझो, यहाँ पे हमें पॉजिटिव और नेगेटिव डेटा दोनों गिवन है। अगर पॉजिटिव डेटा है तो वो बेस लाइन के ऊपर बनता है, नेगेटिव डेटा को बेस लाइन के हम क्या बनाते हैं, नीचे बनाते हैं, क्योंकि आपको पता होगा नेगेटिव फिगर्स कहाँ जाती है, वो नीचे जाती है, है ना, इसलिए नेगेटिव डेटा को हम क्या करते हैं, नीचे बनाते हैं बेस लाइन के, पॉजिटिव को ऊपर, नेगेटिव को नीचे। ये है आपका डेरी डेविएशन बार डायग्राम। तो ये क्या होता है, डेविएशन बार डायग्राम ऐसा डायग्राम होता है जिसके अंदर हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं कि पॉजिटिव डेविएशन को हम ड्रॉ करते हैं above the base line, above the base line, लेकिन जो नेगेटिव डेविएशन है उसको हम कहाँ बिलो, कहाँ डिनोट करते हैं, below the base line. Positive वाले को अबव द बेस लाइन और नेगेटिव वाले को बिलो द बेस लाइन हम क्या करते हैं बेटा, डिनोट करते हैं। क्लियर है? तो फटाफट से एक बार ये डेटा देख लो, अगर आप ये एग्जाम्पल देख पा रहे हो।
आप एग्जाम्पल देख पा रहे हो, देखो भाई यहाँ पे हमारे पास ईयर्स गिवन है 2016 से 2020 का, ठीक है। हमारे पास प्रॉफिट्स भी गिवन है और लॉसेस भी गिवन है, ठीक है। और ये जो भी डेटा है वो किस फॉर्म में है, लैक्स की फॉर्म में, क्लियर है। 40, माइनस दस, तीस, माइनस बीस और 25। तो आप यहाँ देख रहे हो आपके पास पॉजिटिव में भी है और नेगेटिव में भी है। जहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव फिगर दोनों आ जाए तो मतलब समझ लो आपका डेविएशन बार डायग्राम क्या हो रहा है बेटा, यूज हुआ है, क्लियर है। तो फटाफट से अगर हम इसको डायग्राम बनाए बेटा, इसका एक डायग्राम बनाते हैं, ठीक है जी। यहाँ आपका क्या आएगा बेटा, वाई एक्सिस, यहाँ क्या आएगा ओरिजिन, और यहाँ क्या आएगा आपका एक्स एक्सिस। नीचे क्या आएंगे आपके ईयर्स आएंगे, ईयर्स ही थे नीचे, ठीक है जी। फटाफट से देख लो ईयर्स क्या है, 2016, 17, 18, 19 और 20, ठीक है। 2016, 2017, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहीं से देख लो भाई, नेगेटिव में है, नेगेटिव में है तो पहले तो इरेज करो यार इसको, नेगेटिव में नीचे जाएगा ना यार, क्या बात, बच्चे भी बोल रहे होंगे मैम ये क्या बना रहे हो आप, ठीक है। नेगेटिव में है तो हमें पता है नीचे जाएगा, बिल्कुल नीचे जाएगा क्योंकि नेगेटिव में है फिगर्स, है ना, नेगेटिव हमेशा नीचे बनती है। वाई एक्सिस, ओरिजिन, और ये आपकी क्या बन जाएगी, एक्स एक्सिस, ये आपकी एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस है तो इसको हम बोल देते हैं वाई डैश, किसके नाम से बोल देते हैं, वाई डैश। पॉजिटिव आइटम्स ऊपर, पॉजिटिव वाली जो है नंबर्स ऊपर और नेगेटिव नंबर्स नीचे, क्लियर है। यहाँ क्या आ जाएगा बेटा, आपका ईयर्स आ जाएगा, और यहाँ पे देख लो क्या आएगा, यहाँ पे मैम हमारा आएगा प्रॉफिट्स और लॉसेस, क्या आ जाएगा यहाँ पे मैम, प्रॉफिट्स स्लैश लॉसेस, क्या आ जाएगा बेटा, प्रॉफिट स्लैश लॉसेस। तो फटाफट से देख लो आइटम्स का गिवन है, 40 मैक्सिमम है और मिनिमम कितना है 25, तो कितने कितने का गैप रख दे मैम, पाँच दस दस का गैप रख देते हैं ना, 10 20 30 40 और 50। सेम यहाँ रख दूं, माइनस का 10, माइनस का 20, माइनस का 30, माइनस का 40 और माइनस का 50। क्लियर है बच्चा इतना, यहाँ तक कोई इशू तो नहीं। चलो अब आगे देखो बेटा, अब आगे क्या है मैम, 2016 में कितना है मैम, 40 है। 2016 में कितना है मैम, 40 है। 2016 में मैम कितना है, 40 का पॉजिटिव नंबर है ये मैम कितना है 2016 का। ये ईयर्स मैं यहाँ लिख देती हूँ, this is my years. Clear है बेटा, 2016। अब दूसरा देखो फटाफट से, 2017 में मैम मेरा माइनस दस है, 2017 में मैम मेरा माइनस दस ये रहा, माइनस दस ये रहा, 2017 में ये लिख देती हूँ मैं माइनस दस, देखिए मेरा 2017 का डेटा। क्लियर है इतना। चलो जी अब आगे देखो, 2018 में मैम मेरा 30 है, 2018 में मैम मेरा 30 30 30 30 30, 2018 में मैम मेरा 30 30 30 30 30, यहाँ मेरा क्या है 2018। क्लियर है इतना। अब आ जाओ नेक्स्ट 2019 में मैं, मैम मेरा माइनस का 20 है, 2019 में मैम मेरा माइनस का 20 है, मैम मेरा माइनस का 20, माइनस का 20 यहाँ पे कुछ बन रहा है और यहाँ पे मैंने ले लिया बार डायग्राम, ठीक है। ये क्या है मैम मेरा 2019, क्लियर है बच्चा। अब आगे देखो बेटा 2020 में कितना है मैम मेरा 25 है, 2020 में मैम 20 ये रहा, 30 ये रहा, लगभग 25 25 25 25 25 है ना, यहाँ पे कुछ बन रहा है, ये मैम क्या है मेरा 2020, ठीक है जी। तो ये आ गया आपका deviation bar diagram. Deviation bar diagram मतलब जब आपके पास डेटा पॉजिटिव में भी हो और नेगेटिव में भी हो, उसको आप कहते हो डेविएशन बार डायग्राम। ईयर्स थे यहाँ प्रॉफिट एंड लॉसेस, यहाँ आपका पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव और पॉजिटिव, ठीक है जी। जो पॉजिटिव होते हैं वो अबव द बेस लाइन बनते हैं और जो नेगेटिव होते हैं वो बिलो द बेस लाइन बनते हैं। ये आपको चीज याद रखनी है। नेगेटिव फिगर्स को आप नीचे माइनस में करोगे, पॉजिटिव वाले को आप ऊपर करोगे। यहाँ वाई है तो यहाँ क्या लिख देंगे हम, वाई डैश कर देंगे। क्लियर है बेटा। तो ये है आपका डेविएशन बार डायग्राम। लो जी, अब आ जाओ बेटा, आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका पाई डायग्राम का। क्या है अगला, पाई डायग्राम। पाई डायग्राम अगर आपने देखा होगा, आपने शायद बचपन में स्कूल में मैथ्स के मैथ्स में जरूर यूज किया होगा पाई डायग्राम। आप बनाते होगे आई गेस कंपास का यूज करके आप है ना एक सर्कल बना देते हो, है ना। उसके बाद आप क्या करते हो, यहाँ से आप शुरू हो जाते हो डिग्रीज की फॉर्म है ना, ऐसे ऐसे ऐसे, है ना, एक पिज्जा जैसा आप देखा होगा आपने पाई डायग्राम, उसी को आप क्या कहते हैं, पाई डायग्राम होते हैं। पाई डायग्राम का मतलब होता है एक सर्कल होता है जिसमें हम डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में उस सर्कल को काटते हैं, है ना। डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में उस सर्कल को डिवाइड किया जाता है। पार्ट्स का मतलब है डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स में उस सर्कल को क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है, वो होता है आपका पाई डायग्राम। तो देख लेते हैं पाई डायग्राम क्या है मैम, एक सर्कल है जिसके अंदर वेरियस सेगमेंट्स को वो शो करते हैं। वेरियस सेगमेंट्स का मतलब है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को वो क्या करता है बेटा, शो करता है। Showing the percent values of the series. Percent values of the series का मतलब है, यहां से समझो, यहां से समझ आ जाएगी। Percent values of the series को समझने के लिए ना यहां आ जाओ। सबसे पहले आपके पास जो डेटा है, स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन समझो। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन का मतलब है पाई डायग्राम को आप कैसे बनाते हो, तो तीन स्टेप है। सबसे पहले जो भी आपके पास डेटा है यानी जो वैल्यूज है, एब्सोल्यूट वैल्यूज है, उसको आप परसेंट की फॉर्म में कन्वर्ट करोगे। सबसे पहले आप क्या करोगे, परसेंटेज की फॉर्म में कन्वर्ट करोगे। क्लियर है। उसके बाद जो आपके पास परसेंटेज की फॉर्म में वैल्यूज आई उसको आप डिग्रीज की फॉर्म में क्या करोगे बेटा, कन्वर्ट करोगे डिग्रीज में। एंड देन उन डिग्रीज का, यानी मान लो 90 डिग्री का एंगल है ना, 65 डिग्री का एंगल, 75 डिग्री का एंगल, 100 डिग्री का एंगल, 105 डिग्री का एंगल है ना, ये डिग्रीज को अब आप क्या करोगे, उस डिग्रीज का यूज करके आप क्या बनाओगे, सर्कल बनाओगे। और उस सर्कल को क्या करोगे, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में क्या करोगे, डिवाइड करोगे according to the degrees. Degrees की फॉर्म में 75 है, 90 है, उस उस फॉर्म में उस सर्कल को क्या कर दोगे, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे। ठीक है। यहाँ पे जो showing the percent values of the series का मतलब है, कई बार आपके पास परसेंट वैल्यूज गिवन होती है, उस परसेंट वैल्यूज को शो करके आप डिग्री में कन्वर्ट करते हो एंड देन एक सर्कल, एक पाई चार्ट बनाते हो, एक पाई डायग्राम बनाते हो।
क्लियर है, इजी है, कुछ भी इशू नहीं। तो फटाफट से अगर मैं एक एग्जांपल की बात करूं बेटा, ये है आपके पास एग्जांपल। एग्जांपल कह रहा है द टेस्ट ऑफ 500 पीपल, कितने लोगों का डेटा लिया, 500 लोगों का डेटा लिया, of a society for different types of food, उन 500 लोगों का डेटा लिया, 500 लोगों पे टेस्ट किया बेसिकली फूड के बेसिकली, उनसे एक तरह से पूछा गया कि बेसिकली हमने बात करी यहाँ पे 5 फूड है, north, south Indian, Chinese, Italian और मैक्सिकन, ठीक है जी। नंबर ऑफ पीपल कितने हैं, बात किया गया कि लगभग 150, 500 में से 150 लोगों को नॉर्थ इंडियन फूड पसंद है, साउथ इंडियन 100, जो 500 लोग हैं उसमें से 100 लोग जो है उनको साउथ इंडियन फूड पसंद है, 125 लोगों को चाइनीज, 75 लोगों को इटालियन और 50 लोगों को मैक्सिकन फूड पसंद है, आउट ऑफ 500 टोटल पीपल, ठीक है जी। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसका यूज करके आपको क्या बनाना है, पाई, पाई डायग्राम बनाना है प्रेजेंट डेटा यानी अबव डेटा का यूज करके। तो आप देख रहे हो ये आपके पास जो भी वैल्यूज है, ये आपके पास जो भी डाटा गिवन है, डेटा गिवन है, ये आपके पास एब्सोल्यूट फॉर्म में डेटा गिवन है। तो सबसे पहले एब्सोल्यूट फॉर्म को किसमें कन्वर्ट करते हो, परसेंटेज में, एंड देन परसेंटेज वाले डेटा को किसमें कन्वर्ट करते हो बेटा, डिग्रीज की फॉर्म में कन्वर्ट करते हो। तो वही वाले बात है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिख लेती हूँ मैं टाइप्स ऑफ फूड, ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे मैं लिख ली हूँ टाइप्स ऑफ फूड, ठीक है। आगे यहाँ पे मैं लिख रही हूँ नंबर ऑफ पीपल, क्या है यहाँ पे नंबर ऑफ पीपल जो एब्सोल्यूट में गिवन है। देख लेते हैं टाइप्स क्या क्या फूड के हैं, फटाफट से देखो टाइप्स क्या क्या है फूड के, फटाफट से देखो। पहला है मैम मेरा नॉर्थ इंडियन, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म लिख रही हूँ मैं, साउथ इंडियन, ठीक है, चाइनीज, ठीक है, आगे क्या है इटालियन, और लास्ट क्या है मैम मैक्सिकन। क्या है बेटा मैक्सिकन, ठीक है। चलो जी अब नंबर ऑफ पीपल देखते हैं, नंबर ऑफ पीपल, चलो जी नंबर ऑफ पीपल देखो 150, लगभग 150 लोगों को नॉर्थ इंडियन पसंद आ रहा है, 100 लोगों को साउथ इंडियन, 125 लोगों को चाइनीज, 75 लोगों को क्या पसंद आ रहा है इटालियन, एंड 50 लोगों को क्या पसंद आ रहा है बेटा बेसिकली मैक्सिकन। अब हम क्या कर रहे हैं इस एब्सोल्यूट वैल्यूज को, टोटल कितना है हमारे पास 500 लोगों का डेटा है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं इस एब्सोल्यूट वैल्यू को सबसे पहले किस में कन्वर्ट करेंगे, परसेंटेज की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि यही स्टेप था, पहले एब्सोल्यूट वैल्यू को किस में कन्वर्ट करना है, परसेंटेज की फॉर्म में, ठीक है जी। तो अब क्या करेंगे, number of people in terms of percentage, in terms of percentage, clear है। अब निकालेंगे कैसे, सेम है, 150 के लेंगे डिवाइडेड बाय में 500, 150 डिवाइडेड बाय में टोटल और परसेंटेज है तो क्या कर देंगे इनटू में 100, ठीक है। सेम 100 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100 कर देंगे, ठीक है जी। 125 डिवाइडेड बाय में टोटल और परसेंटेज है तो इंटू में 100 कर देंगे। सेम 75 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100 और 50 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100।
ठीक है जी, मैं फटाफट से कैलकुलेटर से निकाल रही हूँ ताकि टाइम बचे और हम जल्दी जल्दी से क्या कर ले, क्वेश्चंस को सॉल्व कर ले, है ना। 150 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100, तो कितना आ गया आपके पास? 30%। क्या आ गया आपके पास? 30%। आगे फटाफट से देखो, 100 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100, तो कितना आ गया यहाँ पे? 20%। आगे 125 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100, कितना आ गया आपके पास? 25%, 25%। हर एक चीज को परसेंट की फॉर्म में लिख रही हूं मैं, ठीक है। आगे देखो 75 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100 इंटू में 100, कितना आ गया आपके पास? 15%। आगे देखो बेटा 50 डिवाइडेड बाय में 500 इंटू में 100, कितना आ गया आपके पास? 10%। अब परसेंटेज की फॉर्म में तो टोटल क्या आएगा मैम? 100 ही आएगा, क्योंकि परसेंटेज का जो भी आंसर होता है वो क्या निकलता है बेटा आपका? 100 निकलता है। चेक कर लिया करो 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और 10, 100। अगर आपका टोटल 100 आ रहा है मतलब आपका जो कैलकुलेशन है वो बिल्कुल परफेक्ट है। आगे देखो, अब हमने क्या कर लिया, परसेंटेज की फॉर्म में निकाल लिया। अब दूसरा स्टेप क्या था मैम, जो भी परसेंट डेटा है उसको हम क्या करेंगे, डिग्रीज की फॉर्म में निकालेंगे। डिग्रीज का मतलब 360 डिग्री की फॉर्म में क्या करेंगे, निकालेंगे। तो कोई नहीं मैम, वो भी निकाल लेते हैं। अब हम क्या निकाल रहे हैं, नंबर ऑफ पीपल निकाल रहे हैं डिग्रीज की फॉर्म में, या खाली डिग्री लिख देना, डिग्रीज की फॉर्म में क्या कर रहे हैं बेटा, हम निकाल रहे हैं। अब उसको कैसे करते हैं, तो सेम यहां पे हम 30 लेंगे सबसे पहले, डिवाइडेड बाय में टोटल कितना है 100 लेंगे, इनटू में क्या करोगे 360 डिग्री। सबसे पहले जो भी वैल्यू है उसको उठाते हैं, हमेशा जो उसके नीचे वो क्या कर देते हैं, सम टोटल लेते हैं, इनटू में क्या कर देंगे 360, क्योंकि हमें डिग्रीज की फॉर्म में निकालना है। वैसे सेम 20 डिवाइड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, ठीक है, 25 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, ठीक है, 150 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री। आगे 10 डिवाइडेड बाय में 150 नहीं है 15 है सॉरी, ठीक है, 15 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री। आगे 10 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री। क्लियर है? तो फटाफट से निकाल देते हैं, करें शुरू। लो जी, लो जी, हम करते हैं शुरुआत। 30 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360, ठीक है, तो इसका आंसर आ रहा है, मैं बाहर लिख रही हूँ 108 डिग्री। क्लियर है? आगे 20 डिवाइड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, कितना आ रहा है आपके पास? 72 डिग्री। क्लियर है? चलो जी आगे 25 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, कितना आ गया आपके पास? 90 डिग्री। क्लियर है? आगे 15 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू, देखो 15 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, कितना आ गया आपके पास? 54 डिग्री। आगे 10 डिवाइडेड बाय में 100 इंटू में 360 डिग्री, कितना आ गया आपके पास? लगभग 36 डिग्री। क्लियर है? इतना इतना क्लियर है?
सिंपल है, यहाँ सिक्स है। चलो जी, अब हमारे पास डिग्रीज गिवन है, अब क्या करोगे, पाई चार्ट यूज करोगे। पाई चार्ट में कैसे बनाओगे, सबसे पहले एक बनाओगे सर्कल, मैं छोटा सा सर्कल बना रही हूँ। सबसे पहले क्या बनाओगे, एक सर्कल बन जाएगा सर्कल। अब आपका क्या काम है, सबसे पहले सर्कल बनाने के बाद एक मिडल पॉइंट लोगे, कंपास का यूज करके बना लेना, है ना, कड़ा वगैरह यूज कर लेते हैं बच्चे, उसका यूज कर लेना, किसी भी यूज, किसी भी चीज़ से यूज करना। बीच में एक सेंटर पॉइंट लगाना और एक लाइन लगा देना, कहीं पे भी, कहीं पे भी लाइन लगा देना। अब क्या यूज करोगे, डी का यूज करोगे, यहाँ रखोगे डी, पहला क्या आपका 108, डी रखोगे, लगभग हम बात करें 90 डिग्री यहाँ है, 120 यहाँ है, तो मैं कह सकती हूँ लगभग मेरा 108, मैं एज्यूम कर रही हूँ यहाँ पे आ जाएगा, है ना, क्योंकि मेरे पास कोई डी नहीं है, मैं एस्टिमेट कर रही हूँ कि लगभग मेरा 108 यहाँ आ जाएगा। क्लियर है इतना? ये क्या है मेरा नॉर्थ इंडियन का फूड, क्या है मेरा नॉर्थ इंडियन फूड, क्लियर है? क्या करना है, पहले लाइन लगानी है, उसके बाद डी यूज करना है, यहाँ पे डी को रखना है, यहाँ पे डी को रखना है, और यहाँ से क्या कर दोगे, 108 ढूंढोगे और 108 लगा दो। अब दूसरा क्या काम है आपको, फटाफट से देखो, दूसरा आप क्या करोगे, अब अब डी को यहाँ नहीं रखोगे, अब डी को यहाँ रखोगे, ये वाले देख रहे हो, इस पे रखोगे जहां पे मैं ये कर रही हूँ। अब डी को यहाँ रखोगे, यहाँ डी रखोगे, यहाँ से देखोगे क्या है 72, मैं कह सकती हूँ लगभग मेरा 75 यहाँ आएगा, 72 मैं कह सकती हूँ लगभग मैं एज्यूम कर रही हूँ मेरा यहाँ आ रहा है, ठीक है, तो 72 मैं यहाँ कर देती हूँ, ठीक है। आगे क्या है 90, अब डी को कहाँ रखोगे बेटा, अब डी को यहाँ रखोगे, अब डी को, अब डी को इस लाइन पे रखोगे, अब डी को इस लाइन पे रखोगे, अब इस लाइन पे रखोगे क्या है 90, 90 लगभग मैं कह सकती हूँ ऐसे बन जाएगा, ठीक है। ये क्या बन जाएगा 90 डिग्री, ठीक है जी। ऊपर वाला ये क्या था आपका साउथ इंडियन का था, और 90 वाला क्या है आपका चाइनीज, चाइनीज, क्लियर है, समझ गए। अब अब क्या रखोगे, अपने डी को कहाँ रखोगे, अब बेटा अपने डी को आप रखोगे, आ, कौन सा कलर लूं, ये वाला ले लेती हूँ, ठीक है। अब बेटा आप अपने डी को कहाँ लोगे, अब आप अपने डी को यहाँ रखोगे, ये दिख रहे हो, यहाँ रखोगे। अब अपने डी को यहाँ रखोगे, ऐसे डी रखना, ऐसे डी रखना, यहाँ पे, यहाँ से देखना 54, लगभग मैं कह देती हूँ 54 मैं मान लेती हूँ यहाँ आ जाता है, ठीक है जी। तो ये क्या है मेरा इटालियन, इटालियन, और कितना है मेरा 54 डिग्री, और बाकी बचा हुआ क्या है मेरा मैक्सिकन, मैक्सिकन, और कितना है मेरा 36 डिग्री। याद रखना जहां पे खत्म होता है उसी पॉइंट से आप डी यूज करोगे। अब देखो यहाँ पे पहले खत्म हुआ था, यहाँ पे खत्म हुआ था तो आप डी को यहीं रखोगे, उसके बाद आपको ये लाइन मिल गई है ना, यहाँ पे फिर डी को रखोगे, फिर आपको ये लाइन मिल गई, यहाँ पे डी रखोगे फिर आपको ये लाइन मिल गई, यहाँ रखोगे तो बचा हुआ पोर्शन तो आपका लास्ट में जो भी है वो बच जाएगा। क्लियर है, क्लियर है इतना? तो ये आप ऐसे बनाओगे अपना पाई चार्ट या फिर पाई डायग्राम भी उसको बोल देते हो। तो लो जी हो गया बेटा चैप्टर समाप्त। उम्मीद है आपको एकदम समझ आया होगा। बस बेटा ऐसे ही अपना प्यार देते रहो, मुस्कुराते रहो, खुश रहो, पढ़ते रहो बेटा, पेपर आ रहे हैं, है ना, तो बहुत जल्दी जल्दी हम कोशिश करेंगे फटाफट से सिलेबस को खत्म कर दे। तो प्लीज बेटा ऐसे ही मेहनत करते रहो, है ना।
आगे बढ़ते रहो और ऐसे ही अपना प्यार देते रहो। Thank you.